Welcome to new lesson. इस लेसन के अंदर हम Domain खरीदेंगे, Hosting खरीदेंगे, प्लस हम Domain और Hosting को इंटीग्रेट करेंगे। ठीक है, बड़ा सिंपल काम है, तीन स्टेप है। नंबर वन Domain लेना, नंबर टू Hosting लेना एंड नंबर थ्री इन दोनों को इंटीग्रेट करना। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा जहां से आप Domain ले सकते हो और एक आपका बटन मिल जाएगा जिस पे क्लिक करके आप Domain खरीद सकते हो और एक बटन आपको मिल जाएगा जहां पे क्लिक करके आप Hosting खरीद सकते हो। तो Domain वाले बटन को क्लिक करके मैं ऑलरेडी यहाँ पे हूं जहां पे मैं Domain ले सकता हूं। अब मुझे जो भी Domain चाहिए ये जस्ट मैं यहाँ पे सर्च करूंगा। ठीक है, तो मैं एक सिंपल Domain बनाता हूं T N T demo dot com. देखो ये Domain अवेलेबल नहीं है, ऑलरेडी टेकन है, तो मैं बनाता हूं थिंक एंड थ्राइव, या फिर मैं बनाता हूं, क्या बनाए Domain, W P course Deepak dot com. ठीक है, अवेलेबल है। क्या लिया है मैंने, W P course Deepak dot com, right. अब इसे सिंपल मैंने किया ऐड टू कार्ट और यहां पे मैंने किया कंटिन्यू टू कार्ट और free Domain with economy, इसे नो thanks रखना है। और uh, ये कह रहा है कि प्राइवेसी ऐड करने के लिए कह रहा है, तो ये बेस्ट है कि आप प्राइवेसी ले लो। अगर आप प्राइवेसी लोगे तो Domain खरीदने के लिए आपने जो भी इंफॉर्मेशन दी होगी वो लोगों को दिखेगी नहीं। अगर आप प्राइवेसी नहीं लोगे तो आपकी जो भी इंफॉर्मेशन है, आपकी जो भी डिटेल है वो लोगों को दिखेगी। तो मैं प्राइवेसी ले ले रहा हूं, आपको भी प्राइवेसी लेना है और ये आपको नो thanks रखना है, ईमेल वाला आपको नहीं लेना, और सिंपल आपको कर देना है कंटिन्यू टू कार्ट। अब यहाँ पे देखो दो साल का आ गया, एक हजार रुपए कुछ आ रहा है, तो मैं इसको कर देता हूं एक साल, और एक साल का आप देख सकते हो यहाँ पे कितना आ रहा है, पांच सौ दस रुपए। पांच सौ दस रुपए मुझे देने हैं और ये Domain मुझे मिल जाएगा W P course Deepak dot com. ठीक है, तो अभी ये देखो दो ऑप्शन दे रहा है, sign in to purchase, new account, और आपके पास ऑलरेडी अकाउंट है तो आप साइन इन कर सकते हो। तो आपका नया अकाउंट है अगर, तो आप सिंपल यहां से कर लो क्रिएट अकाउंट। अब अगर आपके पास ऑलरेडी Domain है तो आपको अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं है। मैं एक एकदम नया अकाउंट बना के आपको दिखा देता हूं।
तो यहाँ पे आप अपनी ईमेल वगैरह की डिटेल डाल लो, मुझे ये वाली ईमेल यूज़ करनी है, तो ये मैं करता हूँ कॉपी, नहीं ये मुझे ईमेल याद नहीं है, कॉपी कर लेते हैं, पेस्ट कर देते हैं, ठीक है, और इसको यहाँ भी पेस्ट कर देता हूँ। यूज़र नेम भी मैं वही बना लेता हूँ, पासवर्ड मैं लिख देता हूँ, ठीक है, और कर देता हूँ क्रिएट अकाउंट। ठीक है जी, बन गया। अब आपसे ये अपना रीजन पूछ रहा है, तो यहाँ पे आप इंडिया ले लो, India, first name Deepak, last name Singh, और यहाँ पे मैं अपना फ़ोन नंबर डाल देता हूँ और हम एड्रेस डाल देते हैं। आपने फ़ोन नंबर डाल दो, देन आप यहाँ पे अपना एड्रेस डाल दो। स्टेट में हम दिल्ली डाल देते हैं, सिटी हम डाल देते हैं न्यू दिल्ली, ऑर्गेनाइजेशन हम डाल देते हैं थिंक एंड थ्राइव, और इसे कर देते हैं हम सेव। अब देखो आपके पास अब क्या आ रही है पेमेंट करने की ऑप्शन, तो मैंने ऊपर अपना डिटेल डाल दिया, देन मेरे पास पेमेंट करने का ऑप्शन आ रहा है। सबसे पहले क्रेडिट कार्ड आ रहा है, then net banking, debit card, wallets और यूपीआई, तो सारे पेमेंट के ऑप्शन हैं। तो मैं यूपीआई से पेमेंट कर देता हूँ, राइट। तो मैंने ऊपर सेलेक्ट किया है यूपीआई और देन मुझे यहाँ से करना है कंप्लीट परचेज, राइट। आप देख सकते हो ये कुछ टैक्सेस भी लगा दिए इन्होंने, और टैक्सेस लगाने के बाद ये कुछ छह सौ एक रुपए का डोमेन ये हो गया है, है ना। बट uh, कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको डोमेन तो चाहिए ही चाहिए, डोमेन के बिना आप uh, काम कर नहीं सकते, राइट। तो इसको मैंने ले लिया है, छह सौ एक रुपये ले लेते हैं और इसको करते हैं कंप्लीट परचेज। यहाँ पे मैंने लिया है यूपीआई। आप चाहो तो यूपीआई के अलावा और भी ऑप्शंस थे, डेबिट कार्ड या वॉलेट, आप जैसे भी पेमेंट करना चाहते हो आप वैसे पेमेंट कर सकते हो। मैं यूपीआई ले लेता हूं और मैं कर देता हूं कंप्लीट परचेज।
ठीक है जी, अब यहाँ पे मेरी बिलिंग इंफॉर्मेशन डली हुई है और यहाँ वापस यूपीआई करते हैं और यहाँ पे मैं अपना जो भी यूपीआई नंबर है मेरा या वॉलेट का ऑप्शन भी है तो आप यहाँ चाहो तो पेटीएम से देख लो, पेटीएम ऑप्शन है, यस, तो पेटीएम का ऑप्शन है तो मैं पेटीएम से भी पेमेंट कर सकता हूँ, राइट। तो आप पेटीएम से भी पेमेंट कर सकते हो, मैं पेटीएम से नहीं कर रहा, इसे कर देते हैं रीट्राई और मैं यूपीआई से कर देता हूँ। अपना यहाँ पे आप यूपीआई लिखो और मेक पेमेंट। अब आपको यूपीआई एक्सेप्ट करना है, मैं यूपीआई एक्सेप्ट करता हूँ और देन ये पेमेंट हो जाएगी। ओके, तो पेमेंट डन कर दिया मैंने। अभी आपको दिखने लगेगा यहाँ पे, थोड़ा सा वेट करते हैं, ये लोड हो रहा है। जैसे ही हो जाएगा आपको गोडैडी पे इसकी कॉन्फर्मेशन आ जाएगी कि भैया पेमेंट हो गई है। पेमेंट ऑलरेडी डन हो गई है, बट ये थोड़ा लोड हो रहा है अभी for some reason. Okay, so thank you for your order, payment हो गई है। अब हम यहाँ से देखो ऑप्शन आ रहा है मैनेज माई डोमेन्स, तो मैं यहाँ से क्लिक करके वापस चला जाता हूँ। तो इसको करते हैं बंद। ये रहा मेरा domain W P course Deepak dot com. ठीक है, बहुत ही सिंपल। तो ये तो पहला काम था जो कि है डोमेन लेना। ठीक है, देखो यहाँ पे गोडैडी का मेल भी आ गया है। अब अगला काम क्या है, होस्टिंग लेना, राइट। डोमेन के साथ साथ होस्टिंग भी जरूरी है अगर आप वेबसाइट बनाना चाहते हो। तो मैं पर्सनली जो मेरी खुद की वेबसाइट है Deepak Singh marketing dot com, उसके लिए मैं रीसेलर क्लब की ही होस्टिंग यूज करता हूं। और रीसेलर क्लब की होस्टिंग जो है बहुत ही अच्छी है, तो आप उसे यूज कर सकते हो। अब हम खरीदते हैं होस्टिंग। अब होस्टिंग देखो बहुत अलग-अलग टाइप के प्लान्स होते हैं, बट जब आप स्टार्ट कर रहे हो, है ना, जब आप एकदम नई वेबसाइट स्टार्ट कर रहे हो तो आप शेयर्ड होस्टिंग से स्टार्ट कर सकते हो। ठीक है, जब आप एकदम नई वेबसाइट आप स्टार्ट कर रहे हो तो you can start with shared hosting, वो सस्ती होती है और बहुत कम प्राइस में आप अपनी वेबसाइट बिल्ड कर सकते हो। तो यहाँ देख सकते हो आप शेयर्ड होस्टिंग का ऑप्शन है। तो मैं अगेन ये होस्टिंग लेने का जो क्लिक है, होस्टिंग लेने का जो यूआरएल है वो नीचे आपको बटन होगा जिसपे लिखा होगा click here to get hosting, उसको आप क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे आ जाओगे और यहाँ पे आके आप, आपको क्लिक करना है शेयर्ड होस्टिंग पे, जहाँ पे मैंने क्लिक किया था।
अब देन देखो यहाँ पे बेस्ट चीज क्या है, बड़े सस्ते सस्ते प्लान है। देखो एक प्लान क्या है, पर्सनल। पर्सनल में आप एक डोमेन होस्ट कर सकते हो, एक डोमेन आप यूज कर सकते हो। मतलब एक होस्टिंग अगर आप प्लान लोगे और अगर आपके पास तीन या चार आपको वेबसाइट्स बनानी है तो आप इसी प्लान के अंदर आप बना सकते हो। अगर आप बिजनेस लोगे तो आप एक होस्टिंग के अंदर तीन डोमेन बना सकते हो, और अगर आप प्रो लोगे तो आप एक होस्टिंग के अंदर मल्टीपल वेबसाइट्स बना सकते हो, राइट। तो मैं, क्योंकि मेरे पास बड़ी सारी मल्टीपल होस्टिंग है जिस जो मैं ऑलरेडी यूज करता हूं, बट क्योंकि मुझे आप लोगों को एकदम दिखाना था कि कैसे स्क्रैच से परचेज करते हैं, तो मैं खरीद रहा हूं पर्सनल वाली, नॉट बिजनेस वन, राइट। मैं ले रहा हूं पर्सनल वाली, आप चाहो तो बिजनेस या फिर आपका प्रो भी ले सकते हो, राइट। और पर्सनल में देखो क्या है, पर्सनल में आप बस एक साल का ले सकते हो। डायरेक्टली आपको कितने दिन का मिलता है, एक साल का। जबकि अगर आप बिजनेस लेते हो तो बिजनेस में आप थ्री मंथ्स का भी ले सकते हो, और अगर आप प्रो लोगे तो अगेन आप प्रो में भी थ्री मंथ्स का ले सकते हो, ठीक है। तो आई रिकमेंड कि आप लोग बिजनेस ही लें, ठीक है, आप लोग बिजनेस ही लें। और टू स्टार्ट विद बिजनेस क्यों लें, क्योंकि इसमें देखो एक तो ऑप्शन है आपके पास तीन डोमेन का, ठीक है, आप थ्री डोमेन्स ले सकते हो। तो फ्यूचर में अगर आपको और वेबसाइट्स भी बनानी होंगी तो आप इजीली बना सकते हो इसी पे, आपको अलग से होस्टिंग खरीदने की जरूरत नहीं है, राइट। तो आपको सिंपल यहां आना है बिजनेस में, और अगर आपको थ्री मंथ वाला लेना है तो आप थ्री मंथ ले लो, अगर आपको सिक्स मंथ वाला लेना है आप सिक्स मंथ ले लो, अगर आपको वन ईयर लेना है तो you can go for one year, अगर उससे ज्यादा का आप लेना चाहते हो तो आप वो भी ले सकते हो, ठीक है। तो सपोज यहाँ पे थ्री मंथ्स लेते हैं और इसे करते हैं सिंपल बाय नाउ। अभी आपसे पूछ रहे हैं कि क्या आपके पास ऑलरेडी डोमेन है। देखो ये दो ऑप्शन दे रहा है, I already have a domain name, दूसरा I want to buy a new domain, domain name. तो हमने अभी डोमेन खरीद लिया है, तो आपको क्लिक करना है पहले पे I already have a domain name, और आपको अपना डोमेन नेम यहां से कॉपी करना है और यहाँ पे आपको अपना डोमेन नेम पेस्ट करना है और ये आपको अनचेक कर देना है। ये दो, दो ऑप्शन आ रहे हैं ना, इन्हें आपको अनचेक करना है और देन आपको करना है continue to checkout, right. Continue to checkout पे आना है आपको। आप देख लो यहाँ पे थ्री मंथ्स है और ये ऑटो रिन्यू है ना, तो इसको ऑटो रिन्यू को आप हटा दो, आप सिंपल इसे कर दो प्रोसीड टू चेकआउट, ठीक है। वन टाइम पेमेंट देनी है, ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अगेन यहाँ पे भी देखो आपके पास दो ऑप्शन है, एक है एग्जिस्टिंग यूजर और एक है न्यू यूजर, ठीक है। तो हम बना लेते हैं new user, create an account. Then again आपको अब ये सारी डिटेल्स यहाँ पे सबमिट करनी पड़ेंगी, तो हम यहाँ पे भर देते हैं डिटेल्स और एड्रेस भर देते हैं फोर ए बाई फोर्टीन, Tilak Nagar, company name think and thrive, city Delhi one eight, website owner, state Delhi, email था हमारा, ये देखो ये गोडैडी से ईमेल आई है वेरिफिकेशन के लिए, तो यहाँ से इसको हम वेरीफाई कर देते हैं। और ये रहा मेरा ईमेल, यहाँ डाल देते हैं ईमेल, और यहाँ मैं डाल देता हूँ फ़ोन नंबर, और यहाँ डाल देते हैं पासवर्ड। फ़ोन नंबर लिख देते हैं, पासवर्ड डाल देते हैं, हो गया। अब देखो पूछ रहा है पेमेंट मेथड, वही बड़े सारे ऑप्शन है फिर से, सीसी एवेन्यू, ये जो भी चाहिए, तो मैं यहाँ पे वापस ले लेता हूँ यूपीआई और कर देता हूँ पे ऑनलाइन सारे। तो हम वापस जाते हैं यूपीआई और पेटीएम यूपीआई है मेरा, तो ठीक है मैंने अपना यूपीआई आईडी डाल दी और मेक पेमेंट, और इसे कर देता हूँ मैं पे। ये हो गई पेमेंट, ठीक है जी, पेमेंट हो चुकी है। अभी ये रीरूट कर देगा मुझे। ओके देखो अब इसने रीरूट कर दिया, कंटिन्यू टू मैनेजिंग ऑर्डर्स, चले जाते हैं हम। अब देखो मेल आई होगी मेरे पास चार पांच रीसेलर क्लब की, ये देखो आ गई कॉन्फर्मेशन, और प्लस ये एक मेल आई होगी, देखो ये वाली mail, completed addition of multi domain Linux hosting. इसके अंदर आपका देखो आपके नेम सर्वर होंगे। ये जो मेल आई होगी ना, ध्यान से देखो, इस मेल को स्टार कर लो, रीसेलर क्लब सेल्स, इसके अंदर आपका है, आपके अंदर देखो नेम सर्वर है, ठीक है, और यूजर नेम पासवर्ड ये सारी चीजें हैं। ये वाली मेल आपको ध्यान से रखनी है, ठीक है, ये मेल आपको ध्यान से रखनी है। अगला काम हम क्या करेंगे, अगला काम हम करेंगे, हम हमने जो डोमेन लिया है उसका हम नेम सर्वर चेंज करेंगे, ठीक है। हमने जो डोमेन लिया है उसका हम नेम सर्वर चेंज करेंगे, ठीक है। तो वो कैसे करेंगे हम, तो हम जाएंगे अपने डोमेन पे, इधर जाएंगे हम डीएनएस पे, या फिर एक बार डोमेन्स पे जाओ और जाओ आप ऑल डोमेन्स पे, और ये आ रहा है, इसको क्लिक करो। जो आपका डोमेन है, जो मेरा डोमेन है वो नजर आ रहा है, उसको मैंने किया क्लिक और ये आ रहा है मैनेज डीएनएस, मैंने किया इसे क्लिक और देखो यहाँ पे आ रहा है नेम सर्वर, इसे हम करेंगे चेंज। मैं दोबारा करके दिखा देता हूं एक बार। मैं गया डोमेन पे, ऑल डोमेन्स, और देन मैंने ये डोमेन नेम को क्लिक किया और देन मैंने किया मैनेज डीएनएस और देन आ रहा है नेम सर्वर, ये मैंने किया चेंज, डिफॉल्ट है इसको मैंने किया कस्टम। और यहाँ पे देखो जो मेल आई है ना आपके पास, यहाँ पे नेम सर्वर है, तो पहला नेम सर्वर लिया आपने और यहाँ पे डाला, देन आपने लिया दूसरा नेम सर्वर, यहां से उठाया आपने, मेल के अंदर है देखो name server one, name server two, तो पहले मैंने नेम सर्वर वन डाला, अब मैंने नेम सर्वर टू कॉपी किया, वो डाला और ये किया मैंने सेव। ठीक है, अब ये नेम सर्वर मैंने चेंज कर दिया है। कई बार ये नेम सर्वर चेंज करने में काफी टाइम लग जाता है, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है ताकि अपडेट हो जाए। फिर अगला काम हम क्या करेंगे, अगला काम हम ये करेंगे कि हम अपने सी पैनल में जाएंगे और वहां जाके हम WordPress इंस्टॉल करेंगे। ठीक है, तो आज के लेसन में इतना ही रखते हैं। आपने आज क्या किया, डोमेन खरीदा, देन Hosting किया, Hosting खरीदा, देन, अ, जो आपका नेम सर्वर था जो कि आपको मेल में मिला था, वो नेम सर्वर उठा के आपने अपने, अ, डोमेन नेम में जाके नेम सर्वर चेंज किया। अब कल का काम क्या होगा हमारा कि हम अपने सी पैनल में लॉग इन करके WordPress इंस्टॉल करेंगे। ठीक है जी, so thank you so much for watching this lesson.